सद्गुरु जी, मुझे लगता है कि इस आडिटोरियम में बैठे सभी लोग और इंटरनेट पर हमारी बातचीत को लाइव देख रहे हजारों दर्शक भी ये जानना चाहते हैं कि क्या अच्छे स्वास्थे के लिए कोई नुस्खा है आध्यात्मिक्ता योग या ध्यान क्योंकि मैंने आपको कुछ लोगों की मदद के लिए असंभव चीज़ें करते देखा है जब वे बिमार थे और सबसे बड़ी बात है कि जब आपकी सहत बिगड़ी थी तो कोई भी डॉक्टर या मेडिकल डिक्शनरी उ आप एक दिव्वे दर्शी हैं आप खुदे कंजान रोग से पीडित थे और फिर आपने खुद ही अपने आपको ठीक भी कर लिया बात ये है कि हमने शरीर को भीतर से बनाया है तो शरीर को बनाने वाला भीतर है अगर आपको कोई मरमत करानी है तो आप निर्माता के पास जाना चाहेंगे या लोकल मेकैनिक के पास अगर आपकी पहुंच हो तो आप निर्माता के पास ही जाना चाहेंगे अगर आपकी पहुंच नहीं है तो आप मरमत के लिए लोकल मेकैनिक के पास जाएंगे अगर मेडिकल साइंस नहीं होता तो मेरे ख्याल से आधे लोग मर च सन 1947 में एक भारती की ओसत आयू 28 साल थी। आज ये वड़कर 64 साल हो गई है। इसका मुख्य कारण है Medical Science जैसा ये आज है। तो मैं Medical Science की एहमियत कम करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। ये महत्वपूर्ण है। पिछले 30-40 सालों में बहुत कुछ हासिल किया गया है। सवाल बस ये है। अगर आपके पास उस त्रोथ तक पहुँच होती जिसने इस शरीर का निर्मान किया है, तो निश्चित रूप से हर उस समस्या को संभाला जा सकता है जिसे आप शरीर में भीतर से पैदा करते हैं। बिमारियां दो तरह की होती हैं, संक्रामक और पुराने हमें संक्रामक रोग किसी बाहरी वाइरस के हमले की वज़े से होते हैं। आपको डॉक्टर के पास जाना ही होगा, बैठ कर ध्यान करने की कोशिश मत कीजिए। आपके पास जो कुछ बाहर से आता है, उसके लिए आपको बाहरी मदद चाहिए। अगर आपको किसी जीवानू से लड़ना है, तो आपको दवा चाहिए। तो बाकी सारी लगबख सत्तर पतिशत बीमारियां खुद की बनाई हुई हैं। आपका शरीर आपके खिलाफ काम क्यों करेगा? यह शरीर दरसल स्वास्थ के लिए प्रोग्राम किया गया है। इस शरीर की हर कोशिका को स्वस्थ रहने के लिए प्रोग्राम किया गया है। यह आपके खिलाफ क्यों काम करेगी? क्योंकि कहीं न कहीं आप इसे खुश नहीं रख रहे हैं। अगर सरल तरीक और कुछ अंग किसी कारण से आप से खुश नहीं है, आपको थोड़ा और ध्यान देना चाहिए, इसका तरीका है, इस पर बाकाइदा ध्यान देने का तरीका है, क्योंकि शरीर में हर चीज भीतर से ही बनी है, जब ऐसा है, तो क्या इसे भीतर से ठीक नहीं किया जा सकता, तो बिजली क्या होती है, मैं यहां आया, मैंने बस दिवार के उस हिस्से को दबा दिया, और चारों रोशनी हो गई, आपको क्या लगा कि मैं कौन हूँ, मान लीजिए, कि आज से हजार साल पहले अगर मेरे पास सेल फोन होता, मैं अपना फोन निकाल कर अमेरिका में किसी इंस बात करता, तो आपको लगता कि मैं भगवान हूँ, है ना? तो चमतकार यानि कुछ ऐसा जो आपको समझ में नहीं आता, कुछ ऐसा जो आपकी लॉजिकल बुद्धी में फिट नहीं होता, वो आपको चमतकार लगता है, जैसे जैसे आपका लॉजिक विक्सित होता है, बह आपके अपने शरीर की और जिस तरह से ये बना है उसकी एक ज्यादा गहरी समझ है तो ये ऐसी चीज है जिस पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है